अप्रेस वेलकुम तो माइड चैनल में वैलाने निम्मा चलिये यह संद्धिल उचिए अच भनाते हैं और फिश फ्राया तंदूरी मसालय में जहां करेंगे हम इसे deep fry नहीं करेंगे, shallow fry करेंगे, तो चलिए, देखते हैं ingredients, इसका main ingredient है fish, ये मेरे पास fish है, आप इसे pomprat में भी बना सकते है, ये मेरे पास black color का pomprat है, normally इसे कहते है, halwa, इस तीने या तो holy style में बोलते हैं, इसे halwa कहते है, normally भी इसे black pomprat, तो ये बड़ा सा fish है, जो मैं क्लीन करके अच्छे से wash किया है, तो नाव मसाले देखते है, क्या क्या मसाले यूस होने वाले इसमें, यूस करने वाली हूँ, मैं मैं थोड़ी सी curd लेने वाली हूँ, ये red chili powder है, ये healthy powder है, ये food color है, orange and red color mixed हो रहता है, ये थोड़ा सा food color यूस करंगी, just for the color, अगर आपको नहीं चाहिए color, तो you can skip it out, ये धना powder है, ये जीरा powder है, ये थोड़ा सा घी लगेगा, जो मैं नॉर्मली यूसे smoke करूंगी, बार में लास्ट में, तो I'll show you how, और ये ginger garlic और green chili का paste है, तो अभी मैं इसको cut करूंगी, तो इसे मैंने इस तरह से cut किया है, आप आपके हिसाब से आप कट करिये, बड़ा चोटा अगर आप इस बीच में से भी आप और एक का लाइन मार के कट करना तो इसका वन बाइटू हो जाएगा, तो I just wanted this way only, तो मैंने इसे रखा है, अब मैं इसका marination ready करती हूं, में डालूंगी करीब तो टेबल स्पून कर्ड, तालूंगी इसमे रचिली पाउडर, बाउट वन टेबल स्पूल से थोरा जादा, हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पूल धना पाउडर, यह वान हाव टी स्पून है, जेरा पाउडर, नमक, टेस्ट के साफ से लेजे, salt as per your taste, इसमें डालूंगी मैं करीब एक बड़ा टेबल स्पून, जिंजर गालिक एंड ग्रीन चिली पेस्ट, अभी पहले मैं इसमें मिक्स करूंगे इस तरह से, इस वे, इसमें में डालूंगी थोड़ा सा फूड कलो, आज से, नव, आज बड़ा टेर्व, इसमें अपड़ेगा राइब देल, आज अप्ड़ें, आज आज मिक्स आज एंगे, आज बड़ाएम थोड़ा टेल, इसमें अपड़ेगा राइका तेल, अभी जो फिश है मैं इसमें आइड करूँगी यह देखें यह जो फिश है इसमें आड कीजिए और इसे अच्छे से मारनेट कीजिए और दियानर के जितना देर आप मैरनेशन करकेंगे उतना ही जदा टेस्टी बनेगा अगर आपके पास वक्त है तो प्लीज मैरनेट कीजिए इफ यू दोंट आफ ताइम बट आप लिए पर टेन मिनिट्स तो कीप दे मैरनेशन जितना अच्छा मैरनेशन होगा उतना अच्छा टेस्टी बनेगा अभी मैं इसको टैन फिफ्टीन मिनिट्स के लिए छोड़ देते हूं वने फ्लेमान कर दिया है पैन रग दिया है मैंने यह वाले पैन यूज की हूँ आपके पास जो नॉर्मल फ्राइपन रहती है आप मैंने मैरनेशन में भी राइका तेल डाला है और फ्राइ में भी राइका तेल यूज कर रहे हूं इससे टेस्ट बहुत अलग आता है तो हमारे अल्मोस्ट 10-15 मिंट्स हो चुके हैं मैं इससे फ्राइ कर लिए हूँ यह बहुत ही तेस्टी लगता है कि फ्लेम को मीडियम कीजिए और यह बच्चावा मसाला है तुराइ तो कोट इटाप फ्लेम को मीडियम इसलिए बोल रहे हूं क्योंकि हम जब फ्लेम हाई करते हैं फिश तो फ्राइ होता है बद जो बॉटम रहता है वो बर्न हो जाता है मसाला जल जाता है कंप्रीटली और फिर पुरा कडवा टेस्ट लगता है तो इसे हम फ्लिप करते हैं ल्हों किटः एक है को क्यों थे कि अ श्लोली हम दिरिंगे इसारा से शार बिद जब फिर्प करींगे जब इस तरह सैंगे जब हमारा फिश सेकेंड साइड भी हो रह रहे हैं इसे में में कोईला है उसे smoke देने की तैयारी करती हूं तो ये मेरे पास एक होईले का तुकडा है उसे मैं फ्लेम आन करके बर्न करती हूं स्लोग है पे यह मेरे मेडियम फ्लेम जब तक गरम हो रहा है तब तक मेरा फिश भी फ्राइ हो चुका होगा तो ये फिश है मैंने ये जो कोईला है ये में कटोरी में डाल रहे हूं और इसके उपर से आल बी एडिंग आफ टी स्पून ऑफ घी नाव फिकली मैं इसको स्मोक कर रहे हूं और इससे दबा के रखिए तो हमारी डिश बनके रेडी है तो देखिए कैसी बनी है ठ्राइ कीजिए और कमेंड बॉक्स में जरुर बताईए तंदूरी स्टाइल फिश एकदम तंदूरी मसाला में बनाया हुआ है ये आपके फैमली को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा ये बहुत ही ज़्यादा ट ताके जो भी मैं वीडियो बनाओ आपको उसकी नोटिफिकेशन आपके मुसेल पे आ सकती है और फेस्बूक और इंस्टाग्राम पे फॉलोव जरूर कीजिए तिल देन कीप कुगेंग और एंजोई इटिंग तिल देन स्टेशे पेक्केर बाई झाल